देखिए क्वेश्चन है, क्या क्वेश्चन है समझिएगा। In a right triangle the hypotenuse is four time the perpendicular drawn from it from the opposite vertex, then value of one of an acute angle. यानी क्वेश्चन ये है कि यदि हम किसी राइट triangle के अंदर, ये राइट triangle है मान लीजिए ए बी सी, पढ़िए क्या लिखा, in a right triangle the hypotenuse is four time the perpendicular drawn from it. मतलब राइट एंगल से अगर मैं इस पे एक परपेंडिकुलर डालूं, मान लीजिए बी डी नाम दे देते हैं, और इसकी लेंथ मान लो एक्स है, तो आपको बोला है बी डी जो है एक्स है, तो ए सी जो होगा वो फोर टाइम्स ऑफ बी डी होगा, यानी फोर एक्स होगा। ये इस क्वेश्चन का मतलब है। तो आपको एक एक्यूट एंगल बताना है। अब ये परपेंडिकुलर डाला है तो ये 90 होगा और ये थीटा मान लीजिए, तो आपको ये थीटा बताना है। Then one of the value of acute angle. फिर समझ लीजिए question, in a right angle triangle the hypotenuse is four time the perpendicular drawn from to it from the opposite vertex, the value of one of the acute angle. अब देखो कैसे करेंगे। अब हमारे पास दो triangle हो गए, एक triangle ये वाला है, एक triangle ये वाला है, उससे हम निकाल लेंगे। कैसे करेंगे देखिए, सबसे पहले अगर मैं बोलूं इसमें कि साइन थीटा लीजिए, तो साइन थीटा क्या होगा बताइए, B D upon A B. याद रखना 90 डिग्री के सामने वाली साइड को hypotenuse बोलते हैं, तो ये hypotenuse हो गया। तो बी डी कितना अभी हमने एक्स माना था, इसको ए डी ही लिखा, ए बी लिखा रहने दीजिए, ठीक है, A B. Sine theta equal to ये हो गया, यानी हम एक तरह से ये बोल सकते हैं x equal to A B sine theta, या A B equal to, A B equal to x upon sine theta. अब एक पूरा triangle लेते हैं, ये triangle था ए बी डी, अब मैं पूरा triangle लेता हूं ए बी सी, और मैं बोलूं कि साइन, अब इसमें एक काम करते हैं, ए बी पता है हमें, तो हम कॉस ले लेते हैं। कॉस थीटा इक्वल टू क्या होगा, तो आप बोलते हैं ए बी अपॉन ए सी, तो ए बी अपॉन ए सी मतलब फोर एक्स, क्योंकि दिया हुआ है, दिया हुआ है A C equal to four times of B D यानी फोर एक्स, राइट। अब कॉस थीटा इक्वल टू आप ऐसा भी लिख सकते थे, ए बी की वैल्यू डाल दो, x upon x upon sine theta into four x, x से एक्स कैंसिल हो गया, तो एक तरह से मेरे पास क्रॉस मल्टीप्लाई से sine theta into cos theta equal to one by four आ गया बेटा, राइट। अब sine theta into cos theta अगर वन बाय फोर है देखिएगा तो क्या होगा, मैं अगर इसका टू यहां ले आऊं तो टू अगर ले आऊं तो two sine theta cos theta equal to one by two.
तो sine two theta equal to कितना हो गया, वन बाय टू यानी साइन थर्टी। तो इसका मतलब two theta equal to thirty degree यानी थीटा इक्वल टू फिफ्टीन डिग्री, यानी आपका क्वेश्चन का आंसर होगा fifteen degree. Fifteen degree is the right answer. Question बहुत सिंपल था कि राइट ट्रायंगल में अगर राइट एंगल से परपेंडिकुलर अपोजिट साइड पे डालें तो ये लेंथ hypotenuse से फोर टाइम कम है या इसकी लेंथ hypotenuse से फोर टाइम ज्यादा है, तो एक एक्यूट एंगल आपको बताना था।